Hello guys, welcome to my channel maths radiation. Hello students, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं नया topic that is vector product. हमने लास्ट में जो देखा था वो था स्केलर प्रोडक्ट, मतलब या तो उसको हम डॉट प्रोडक्ट बोल सकते थे। यहाँ पे VECTOR PRODUCT जो है उसको हम बोलेंगे cross product, राइट। अभी ये जो VECTOR PRODUCT है उसको मैं डिफाइन कर लेता हूँ। यहाँ पे मान लो कि वेक्टर ए है और वेक्टर बी है, यहाँ पे हम क्रॉस लगाएंगे दोनों के बीच में। डेफिनेशन ये बोलती है कि वेक्टर ए की मैग्नीट्यूड वेक्टर बी की मैग्नीट्यूड इंटू यहाँ पे आपको साइन थीटा करना है और ऊपर से एक एन कैप लगानी है। यहाँ पे थीटा जो है angle between, angle between vector A and vector B, but याद रखिएगा वो it must be lying in between 0 to pi, because ये दो वेक्टर के बीच का एंगल है। और जो एन कैप है that is the unit vector, unit vector in the direction of, in the direction perpendicular to, perpendicular to A and B, right. A और बी दोनों को परपेंडिकुलर हो ऐसी डायरेक्शन में। बट यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी चीज़ जो ध्यान में रखनी है वो ये है, मैं आपको एक फिगर दिखाता हूँ, समझ लो उसको पहले। ये कुछ फिगर मतलब ये जो हमने पढ़ा है वही है, बस इसमें जो ध्यान में रखने वाली चीज़ है वो ये है कि यहाँ पर हमें वेक्टर ए, वेक्टर ए है, वेक्टर बी है। अब यहाँ पे वेक्टर ए क्रॉस बी जब भी हो तो आपको ए से बी की ओर जाना है और यहाँ पे राइट हैंड को इस तरह अरेंज करना है जैसे मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। मान लो कि ये रहा राइट हैंड, राइट। अपने राइट हैंड की जो फिंगर्स है उसको ए से बी की ओर जाते हुए वो डायरेक्शन में लगाना है। अगर वैसे आप अरेंज करोगे तो थंब की डायरेक्शन जो होगी that is the direction of N cap, always remember, right. तो यहाँ पे अगर आप राइट हैंड लगाओगे फिंगर में तो वो एंटी क्लॉकवाइज लगेगी, मतलब थंब आपका जो है वो ऊपर की साइड आएगा। यही चीज़ अगर मैं यहाँ पे बी क्रॉस ए में करूँ, मतलब मान लो किसी ने पूछा कि बी क्रॉस ए, तो ये यही हो जाएगा कि बी का मैग्नीट्यूड, ए का मैग्नीट्यूड, साइन थीटा। यहाँ पे कोई मैं नया एन वन कैप लगा देता हूँ because वो एन तो एक बार मैंने यूज़ किया है इसलिए। अब ये एन वन कैप जो है ना वो बिल्कुल नीचे आएगा, उससे रिवर्स यहाँ पे ये आप लगा सकते हो। मैं पेन चेंज कर लेता हूँ। ये रहा बी से ए, तो अब ये डायरेक्शन में आप अगर राइट हैंड लगाओगे तो आपका राइट हैंड जो है वो उल्टा आएगा, मतलब थंब जो है वो नीचे की डायरेक्शन में जाएगा, तो ये एन वन हो जाएगा।
बराबर। वो आपको याद रखना है, वो यूनिट वेक्टर होगा इस यही डायरेक्शन में, in the direction of N. तो यहाँ से एक चीज़ ये बोल सकते हैं कि ये ए, ए जो है वो, बी जो है वो एंड एन जो है वो, ये तीनों जो है वो राइट हैंडेड सिस्टम प्रोड्यूस करते हैं, राइट हैंडेड सिस्टम। तो ये आ, आपको समझ लेना है कि राइट हैंडेड सिस्टम का मतलब क्या है। तीनों एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे एक दूसरे के, बराबर। चलो आगे देखते हैं। अब तो बस उसके ऑब्जर्वेशन समझने हैं हमें स्केलर सॉरी VECTOR PRODUCT के, कि अगर आपको ये दिया है कि ए और बी जो है, अच्छा पहली सबसे पहली चीज़ है ए क्रॉस बी जो है वो वेक्टर है। दूसरा ये है कि वेक्टर ए एंड बी जो है वो टू नॉन ज़ीरो वेक्टर है, दो नॉन ज़ीरो वेक्टर है। ए क्रॉस बी अगर आपको ज़ीरो वेक्टर दिया है वो तभी पॉसिबल है कि जब ए और बी पैरेलल हो, because A cross B zero तभी पॉसिबल है जब ए और बी पैरेलल हो। रीज़न है ये है कि साइन थीटा की वैल्यू ज़ीरो तभी होगी या तो theta is equal to zero degree हो या फिर पाई हो, ठीक है। तो अगर दो वेक्टर के बीच का एंगल ज़ीरो है उसका मतलब कि वो सेम डायरेक्शन में है, पाई है उसका मतलब वो ऑपोजिट डायरेक्शन में है, तो वो दोनों वेक्टर पैरेलल ही हुए, बराबर। चलिए आगे देखते हैं। तो देखो इसने ये लिखा है यहाँ पे कि in particular A cross A, एक ही मिनट में आपको समझा लेता हूँ थोड़ी देर में। ओके, समझो कि अगर ए क्रॉस ए है तो वो ज़ीरो वेक्टर होगा और ए क्रॉस माइनस ए तो भी ज़ीरो वेक्टर होगा, बिकॉज ए और माइनस ए दोनों एक दूसरे के पैरेलल ही होते हैं। तो एक केस में दोनों एक डायरेक्शन में है तो थीटा ज़ीरो, दूसरे केस में पाई होगा, बराबर। थीटा अगर पाई बाई टू है, दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो उसका आंसर सीधा ए क्रॉस बी का A magnitude A magnitude B हो जाएगा, because we know that sine pi by two is equal to one.
तीसरा ये है कि in the view of observation two and three for the mutually perpendicular unit vector i j and k. अब हम सब जानते हैं कि आई, जे और के एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, तो आई क्रॉस आई मतलब सेम डायरेक्शन वाले, जे क्रॉस जे और के क्रॉस के की वैल्यू ज़ीरो वेक्टर होगी। आई क्रॉस जे की वैल्यू जो है ना वो दूसरा उसका परपेंडिकुलर वेक्टर देगा। जे क्रॉस के की वैल्यू जो है वो आई कैप होगी, के क्रॉस आई की वैल्यू जे कैप होगी। मतलब आपको यही डायरेक्शन में चलना है, आई से जे, जे से के और के से आई। अगर किसी ने ये पूछा कि what is the value of I cross, sorry what is the value of J cap cross I cap, तो याद रखना माइनस के कैप होगा, बिकॉज आप उल्टे चले हो, जे से आई आए हो, है ना, तो माइनस के होगी। सेम इसी तरह से <clears throat> अगर के कैप क्रॉस जे कैप पूछ रहे तो भी आप माइनस आई लिखोगे, और I cap cross K cap minus J cap, right. ये सारे फार्मूलाज आपको लिख लेने हैं। In terms of vector product आपको साइन थीटा यही फार्मूला से मिल जाएगा। रीज़न ये है कि आपको पता है कि ए क्रॉस बी की जो फार्मूला है वो यही है कि, है ना, इंटू साइन थीटा, यहाँ पे एन कैप होती है, बट ये एन कैप और इसका कुछ हम मैग्नीट्यूड का कुछ सोचे तो ये साइन थीटा की फार्मूला इस तरह से होगी, magnitude of A cross B upon magnitude of A into magnitude of B. Six number समझो, वो जैसे मैंने बताया था वैसा ही है कि अगर ए क्रॉस बी पूछा है तो ये डायरेक्शन में जाएंगे, थंब ऊपर की डायरेक्शन में आएगा, मतलब एन कैप की डायरेक्शन ऊपर वाली होगी। बी क्रॉस ए पूछा है तो ये डायरेक्शन में जाएंगे, थंब की डायरेक्शन नीचे आएगी, तो उसकी जो कैप मतलब जो यूनिट डायरेक्शन होगी वो नीचे आएगी, बराबर, जहाँ पे N one cap is nothing but minus N cap. चलो आगे देखते हैं। इसमें जो काम की चीज़ें हैं वो बहुत ही आ, अच्छी है, आपको लिस्ट करनी है। इन्होंने बोला है कि सॉरी ए क्रॉस बी जो है, ए क्रॉस बी वो इक्वल हो जाएगा बी क्रॉस ए के, इक्वल नहीं होगा बट माइनस होगा, मतलब कि A cross B is equal to minus B cross A. Similarly अगर आ, ये ये जो लिखा है मैंने उल्टा वो वहाँ पे समझाया था, वो वही चीज़ आ गई यहाँ पे। ऑब्जर्वेशन ये ये बोल रहा है कि अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी ट्रायंगल की कोई दो साइड है, देखो वेक्टर ए और vector B represent the adjacent side, पास पास वाली दो साइड है अगर of a triangle, then the area of the triangle will be nothing but one half A cross B. ये याद रखना है आपको, बराबर।
कैसे आया उस पर अभी हम नहीं जाएंगे, अभी तो सिर्फ आप समझ लो कि ये वन हाफ ऐसा होगा। और सिमिलरली यहाँ पे अगर समझा जाए कि दो साइड एडजेसेंट है वेक्टर ए और बी, तो इसका एरिया हम देंगे वेक्टर ए क्रॉस बी के मैग्नीट्यूड से, बराबर। प्रॉपर्टी थ्री जो है वो हमें ये बोल रही है, प्रॉपर्टी थ्री जो है वो हमें ये बोल रही है कि डिस्ट्रीब्यूटिविटी के कैसे होगी, मतलब कि A cross B plus C है तो A cross B plus A cross C होगा। वैसे lambda bracket A cross B है तो lambda into vector A cross vector B होगा, या फिर ए ऐसे ही रखो, लैम्डा किसी एक को आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, बराबर। तो ये थोड़ा इसका वो बेसिक ही है। अगर आपको मैट्रिक्स के फॉर्म में चाहिए चीज़ तो ए क्रॉस बी को हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि आई जे के, यहाँ पे A one A two A three B one B two B three. आपको पता है A one A two A three क्या है, B one B two B three क्या है, वो आपको पता है, ए के कोऑर्डिनेट और बी के कोऑर्डिनेट, राइट। ये सारा उसका फंडामेंटल हो गया। हम नेक्स्ट वीडियो में इसकी एक्सरसाइज देखेंगे और ये आपको जो जितनी भी मैंने थ्योरी समझाई है वो आपको फार्मूला नोट और फेयर नोट दोनों में लिखनी है, राइट। Thank you.
तो गाइज़ thank you.